आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं एक बहुत ही बेहतरीन एक्टर से जिन्होंने कि आइकॉनिक रोल भीष्म पितामह और शक्तिमान जैसे किए हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Mukesh Khanna की, जो कि लेकर आ रहे हैं अपना acting school. Welcome to day and night news.
Thank you. देखिए, uh, मेरा यहाँ आने का मकसद ये है कि मैं ये मैं ये मानता हूँ कि uh, हर हर यूथ के अंदर एक एक्टर बनने का शौक़ होता है। बम्बई की तरफ लोग भागते हैं सीखने के लिए, एक्टर बनने के लिए स्ट्रगल करते हैं। अ, मुझे मुझे मैंने महसूस किया कि ये बच्चे अपने घर छोड़कर आते हैं, नए माहौल में आते हैं। अगर मैं एक्टिंग स्कूल को ही, हमारे बम्बई में बीस से बीसों स्कूल खुले पड़े हैं, अ, मैंने कहा अगर हम अपने अपना एक ब्रांच हर सिटी में खोलें, हर स्टेट में खोलें, तो वहाँ के लोग कम से कम निश्चिंत होकर अपने घर वालों के साथ आसपास रहकर सीखेंगे, तो उनके लिए एक सुविधा भी होगी और वो नए निश्चिंत और कॉन्फिडेंट लेवल में सीखेंगे। इसलिए मैंने एक्टिंग कोर्स का फिर शक्तिमान इंस्टीट्यूट फॉर एक्टिंग, मैंने Chandigarh में ये मेरा थर्ड ब्रांच है ये।
जी अच्छा, जैसे कि मैंने इंट्रोडक्शन में कहा था, जो आपने दो आइकॉनिक कैरेक्टर्स निभाया, भीष्म पितामह का और शक्तिमान का। पहले महाभारत की बात करते हैं, जो कि बहुत ही मकबूल हुआ है, बहुत ही बड़ा इतिहास रहा है टेलीविज़न का। तो कुछ ऐसी यादें हैं महाभारत की जो आज भी आपके साथ हैं?
एक नहीं है, हज़ारों यादें हैं। भीष्म पितामह के रोल करने में महाभारत जो दो साल हम फैमिली बन के रहे हैं, उसके एक एक पल, एक एक दिन हमारे लिए अपनी कहानी है। उसको अगर मैं बताने जाऊं तो एक पूरी महाभारत और बन जाएगी। बट ये है कि रोल मिलना अपने आप में एक गर्व की बात थी, रोल मिलना अपने आप में एक डेस्टिनी थी, क्योंकि मुझे दुर्योधन बनाने बनाने का प्रयास हो रहा था और मैंने मना कर दिया और अल्टीमेटली मुझे अर्जुन कर्ण बनना था। मेरी किस्मत में आयुष्मान भव कहना लिखा था, तो मैं महाभारत का मैंने भीष्म पितामह रोल किया। सो वो चीज़ बन गई, उसको आप आज रिपीट नहीं कर सकते।
जी, और शक्तिमान की बात करें तो जब आपका सीरियल आता था शक्तिमान, बच्चों में बड़ों में बहुत Popular हुआ था और कई ऐसे इंस्टेंस भी हुए थे जब बच्चे भी छत से कूदने लगे या बच्चे बंक मार के जाने लगे, तो आप ऐसे सिचुएशंस में आपने किस तरह से टैकल या हैंडल किया?
नहीं, एक तो मैंने कुछ कुछ मुझे खबरें आती थी कि लोग बच्चे थोड़ी हाइट से जंप मारते हैं, उनको लगता है, वहाँ तक तो ठीक था, लेकिन बाद में खबरें आने लगी कि बच्चे एक दूसरे को जला रहे हैं, वो रॉन्ग था और मैंने प्रूव किया कि वो सब रॉन्ग निकला। बाकी स्कूल बंक करके आते थे, उसके ऊपर एक इंस्टेंट इंटरेस्टिंग इंसिडेंट ये था कि एक बाप ने मुझे लेटर लिखा था, मैंने मैंने मैसेज पास किया है शक्तिमान में कि स्कूल बंक मत करो, अगर शनिवार को मिस करते हो तो ट्यूसडे तो आपके पास है, रात को फिर आता था। तो एक बाप का लेटर आया था कि बच्चा हर बार शनिवार को आता था, मुझसे मार खाता था, लेकिन बाद में एक बार अचानक देखा वो स्कूल से बंक करके नहीं आया और ट्यूसडे में बैठ के देख रहा है। तो उससे पूछा अपनी वाइफ से कि क्या हो गया साहबजादा? बोलता साहबजादा कहता शक्तिमान ने कहा स्कूल नहीं बंक करने का। तो उस बाप ने लेटर के एंड में लिखा कि बाप से बढ़कर शक्तिमान हो गया। So it was something good कि बच्चे शक्तिमान की से बातें सीखते थे।
जी, अच्छा, हम आ, आपने बहुत फिल्मों में काम किया है, बहुत मकबूल एक्टर साबित हुए आप, बहुत सीरियल्स में आपने काम किया है, इवन आप प्रोड्यूसर भी रहे। तो what were the challenges you faced in cinema and television, and do you find any difference between cinema and television?
अ, पहले पहली बार सवाल का जवाब ये है कि आज भी मुझे इस एक बात का शिका-, एक बात की शिकायत है कि हमारे यहाँ पर अभी भी भेड़ चाल है। आप अच्छे एक्टर हैं कि अच्छे एक्टर नहीं हैं, कम मायने रखता है। मायने ये रखता है कि आपकी पहली फिल्म हिट हुई है कि नहीं। मेरी उस ज़माने में चार फिल्में रिलीज़ हुई थी, चारों सात हफ्ते के बाद बंद हो गई। मुझ पर फ्लॉप एक्टर का लेबल लगा दिया गया। मुझसे और उन्होंने कहा नहीं मुकेश तो उसकी फ्लॉप है। किसी ने ये नहीं कहा कि फिल्म फ्लॉप हुई है लेकिन Mukesh Khanna अच्छा है। आज मुझसे लोग पूछते हैं आप कहाँ थे जब महाभारत रिलीज़ हुई, तो लोग कहते हैं आप कहाँ थे? मैंने कहा मैं यहीं था, आपकी नज़र नहीं पड़ रही थी। एक फिल्म चाहिए फ्राइडे को, उसमें आपका कंट्रीब्यूशन भरे नील हो तो भी आपको दस फिल्में मिल जाएंगी। ऐसे दो तीन एग्जाम्पल इंडस्ट्री में हुए हैं। आज भी मैं वही देखता हूँ कि फिल्म का चलना ज़रूरी है। मैं ये बोलता हूँ बड़े-बड़े डायरेक्टर प्रोड्यूसरों को कि आपको क्यों एक चला चलाया एक्टर चाहिए जिसकी फिल्म चली है, आप में इतनी ताकत होनी चाहिए। एक्टर अच्छा है, मेरे को रोल में सूट कर रहा है, म-, मैं, मुझे उस पर डिपेंड नहीं करना है। यश चोपड़ा को लड़के पे डिपेंड नहीं करना है। यश चोपड़ा ब-, अम, धर्मेंद्र, भीष्म पितामह, I mean, Amitabh Bachchan को लेगा, विनोद खन्ना को लेगा, Mukesh Khanna को नहीं लेगा, क्योंकि Mukesh Khanna नया है। आपको क्या ज़रूरत है? आप, आप, आप में इतनी ताकत है। तो ये आज भी वही है जो पहले भी था। बाकी टीवी और फिल्म में फ़र्क इतना है कि टीवी आजकल घरों घरों में पहुंच गया। मेरे लिए एज एन एक्टर टीवी और महाभारत और फिल्मों में कोई फ़र्क नहीं। मेरी एक्टिंग आपके सामने इस छोटे से कैमरे में मैं अगर कुछ डायलॉग बोलूं, या मैं टीवी के कैमरे के सामने बोलूं, या मैं फिल्म में बोलूं, for an actor it is an acting, but technically it's changes. I can go and see my scene shot immediately, जो आज फिल्मों में भी आ गया है, जो पहले नहीं हुआ करता। पहले प्रिंट होके आती थी, एक महीने वेट करना पड़ता था। वो फैसिलिटीज़ की वजह से फ़र्क आ गया है टीवी और फिल्म में। टीवी और टीवी फिर आजकल क्या है कि टीवी की पर्सनैलिटी आपकी नेक्स्ट डोर वाली होनी चाहिए, फिल्मों में आपकी लार्जर देन लाइफ होनी चाहिए।
Right.
ये चंद फ़र्क हैं जो आज भी हैं।
जी, जैसे कि Punjabi सिनेमा बहुत ग्रो कर रहा है, तो आप भी कोई फिल्म लेकर आना चाहते हैं या एक्ट करना चाहते हैं?
दिमाग में था Punjabi फिल्म बनाने का था। अभी कुछ देर के लिए मुझे लोगों ने डिस्करेज किया है कि डेढ़ सौ फिल्में बन रही हैं यहाँ पर, तो कुछ क्राउड के अंदर मैं नहीं आना चाहता। मैं वेट करूँगा एंड, uh, मेरे दिमाग में है एक अच्छी Punjabi फिल्म बनाने की और मैं बनाऊँगा। मैंने एक मराठी फिल्म बनाई है रिसेंटली, लेकिन अभी मैं Punjabi बनाने की सोच रहा था, लेकिन अभी नहीं, फ़िलहाल बनाऊँगा मैं।
जी, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you so much.
Welcome, welcome.
ये थे हमारे साथ Mukesh Khanna, जिन्होंने कि कहा है कि वो Punjabi फिल्मों में आने का विचार कर रहे थे, मगर इतनी फिल्में बन, बन रही हैं तो फ़िलहाल अभी उनका कोई प्लान नहीं है। कैमरामैन गिरीश दुर्गापाल के साथ Jaideep Mitra, Day and Night News, Chandigarh.
खबरों की दुनिया में आइए, हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए।
हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।